हेलो दूस्तों जैसे के देख पार है मारुती सुजूकी की बलेनो है 2017 का मोडल है इसका एसी जब चालू किये ना तो कुलिंग नहीं हो रही थी क्यूंकि इसका कुलिंग वैल लेकेज है इस वहेसे कुलिंग नहीं हो रहा है और इसका मैं डेशबोड कोलने जा रहा हूं जो के 2016 का मोडल का है तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं यह 2017 का मोडल है जैसा के देख पार है आप 2017 का मोडल है तो सबसे पहले मेरे को कॉंसल बॉक्स कोलने के बाद फिर मैं आगे आपको दिखाता हूं तो जैसा के देख पार है गाड़ी अब चालू पोजिशन में सपार्ट करता हूं फिर आगे आपको दिखाता हूं चलो फिर खूलने के लिए जा रहा हैं का मौनल बॉक्स खूलने के लिए दो अधू रहता है एक सकर रहे गा तो उससे पार अकि सेट दिया रहता है इस कुरू सूर यह दोनेया खुलनने के बाद यह वाली जो करोम है न वाला निकलेगा जैसा के देख पर है यह भी निकल गया और इसको घुमा के आप खोल दीजिए तो बेटर रहेंगा खोल जाता है तो मैं खोलता हूं फिर खोल के आपको आगे दिखाता हूं तो यह कोई-पै गाड़ी में खोलने वाला दिया रहता है तो मतलब यह नहीं खूलेगा तो इसे इसको एशी रख देते इसमें लॉक दिया है यह वाला अब तो इसको एजिली खीचेंगे आप ऐसा कि देख पा रहा है कि निकल गया है यह भी निकल गया है अब इसके बाद यह वाला रही यह भी निकल चुका अब उसके वाद साइट का जो है एक क्लिप क्लिप दिया है नहीं दिया है स्कूरू रहेंगा इसको कि तो सब से देख पार इसके अंदर ये वाली सॉक्ट निकल दिया है और है सिर्के एक सोकिट है यह जए सोकिट निकलके फिर मैं आपको आगे दिखाता हूं कि यह जेशा के देख पाने इसके अंदर सकिट कि निकाल डिया हूँ और इज शी लिया बाहरा आ जाएगा यसा के देख पाने भाहरा गया अब इधा भी स्कूरू रहता है पर गोला हुआ है मतलब कोई खोला है इसको इसको यह चैसा हिसे शोनल कर दिया हुए है तो श्कु निकाल देता हूं मैं अर डिली इंवा को पार निकाल जंक लिए बाजू का भी मिन कर दिया है यह एतना कर दोड़िक तो तो खीचेंगे तोड़ा निकल गया दोनों को पीछे रख देता हूं अब जैसा कि देख पार है कॉंसल बोक्स पुरा मेरा निकल चुका अब यह 12 नंबर जो चार बोल्ट दिया है गेरबॉक्स खोल के पलती मार देता हूं मैं फिर आगे आपको दिखाता हूं तो जैसा कि आप देख पार है गेरबॉक्स का चारो बोल्ट मैंने 12 नंबर खोल दिया हुआ और यह वाली पती है यह वाली पती को खोल के आपको अलग करना पड़ेगा इसके बाद यह 4 बोल्ट खोलने के बाद इसी लिए उपर आ जाएगे जैसा कि देख पार है मैं इसको स रही यह cricket निगालना पड़ेगा मेरे को तो सब कुछ फिर निकालता हूं फिर आगे उखव करने के बाद फिल्म आपको दिखाता हूं टो तो चलो फिर आप मेरे वीडियो में नहीं हो तो प्लीज लाइक कोनेट सस्क्राइब पना ना भूले और वीडियो में वीडियो पूड़ा देखें तो हेलो जैसा कि देख पार है मैंने फाइनली डेशबोर्ड का जो जो भी खोलना था खोलने का रहता है मैं सब कुछ खोल दिया हूँ जैसा कि देख पार है यह बारे नमबर इधर का दोनों खोल दिया हूँ सबसे पहले उसके बाद यह वाली सोकेट खोल दिया हूँ जैसा क उसके बाद यह वाली शोकिट निकालना पड़ेगा मेरे को निकाला नहीं हूँ कि यह निकालना पड़ेगा यहां का लॉक उसके बाद यह सब शोकिट निकाल दिया हूँ और यह देख पार है ब्लोर की सोकिट कि थिर्मोइस्थेर सेंसर की सोकिट और यह ब्लोर की सोज़ेग्य रेजिस्टन की सोकिट यह बी सीम में जनुट में चाल रह से सकती सारी सबकूला्ऊच से लगां उसके बाद यह a डाइट पेनल भी खूल दिया हूं कि आजका बेश को सब खुल चुक और बाहर में आपको दिखा देता भार क्या-क्या खोलना पड़े का नत खोला हां तो चलो मैं बाहर ले जाताओं आपको जैसा कि देख पार हैं वाइपर खोल दिया हूं मैं उसके बाद यहाला फाइबर कि लेगा अपना कि निकल चुका और इसके अंदर एक 12 नंबर देता है यहां से दिख नहीं रहा है जैसा कि देख पा रही है वाली तो यह खोलता हूं फिर खोलके मैं आगे आपको दिखाता हूं तो यहलो दोस्तों जैसा कि देख पार है फाइनली यह डैसबोट खोल दिया हूं मैं बाहर से जो जो मैंने आपको दिखाया वह 12 नंबर का जो बोल्ट था वह भी खोल दिया हूं सब खुल चुका है अब मेरे को पलटी मारने का है तो पलटी मार के मैं सीट के ऊपर हाल करके जुरुनिटा से दिखाता हूं आपको देखाता हूं और ब स्थेंगर और यहां अर। और एक इधर दिया है दो और तीन बहार साइज इससे दिया है तो फिर मैं इसको खोलदा हूँ खोलने के बाद फिर आगे आपको दिखाता ओं तो चलो फिर मैं खोलने लग जाता हूँ एक यह दो तीन बाहर से दिया हुआ रहता है तो चलो फिर मैं इसको बाहर लेता हूं बाहर लेकर के खोलता हूं फिर आगे आपको दिखाता हूं तो जैसा कि आप देख पा रहे है, मैं इसको फाइनली बहहर ले चुका हूँ और यह पूर्स टाइम कुल लेजिए डेशबॉड, लेज भी पूर्स टाम खूल लेया है, और इमिट भी फास्ट टाम कुल रेजिए तो चलो फिर मैं कुल्स प्रêuल को बहहर लेता हूं बाहर लेकर के पिर में आपको दिखाता हूँ तो फाइनली जैसा के देख पार है मैं पिलिंपेल ये काल दिया हूँ और लिंपेल जाएगा अपना ऐसा प्राइज भी देखी ज़िए आप आट्रे शुरू फेटा है प्राइज भी देखा रहा है तो चलो इसका एक्सटेंशन वाल खोल के में इसमें लगा के दिखाता हूं आपको तो जैसा के देख पार हैं इसमें अपको दिखाता हूं तो जैसा के देख पार हैं पुलिंग वाल बैट चुकी अपनी अब मेरे को यह वाली टरे में इसको मैं बैठा देता हूं फिर आगे आपको दिखाता हूं तो जैसा के देख पार हैं मैं फाइनली इसको फिट कर दिया हूं जैसा के आप देख पार हैं सब फिट हो चुका है और मैं बाहर भी फिट कर दिया हूं और नाइटोजन का प्रेशर मार के लिक टेस्टिंग को लगा दिया हूं जैसा के मैं आपको बाहर दिखा दे रहा कि वीिए पूंड हो चुका है तो जाशा कि आप देख आरे बाहर सब फिल्ट हो चुका है जिब कॉल पैनल लगाना बाग्की रहा दुल ओने उस एड़ प्र लगा दिया हूं और ये देख पारा है दोसों से ऊपर थोड़ा प्रेशर रखाऊं और एक घंडा कम से कम राखेंगे जब तक मेरा अंदर का फिटिंग हो जाएगा फिर उसके बाद प्रेशर में आपको दिखाऊँगा तो चलो फिर मैं आगे फिटिंग करने के लिए लग जाता हूँ सस्यार अब मैं इसको सब रौकिट जित्ता भी जू कुछ भी खोला हूँ सब इसका फिटिंग करके फिर मैं आगे आपको दिखाता हूu चलो फिर मैं फिटिंग करने लिए किया मने के लिए लग जाता हूँ और आगे आपको दिखाता हूं तो Hello । दूस्तो जैसा के देख प्र हो हैं मैं gearbox से बैठा दिया हूं और इदर की फिट कर दिया हूं इदर की फिट कर दिया हूं मेरे को तो मैं power window बोल दिया था airbag हो गरे की socket आर्थिंग हो गरे की socket थी तो मैं गलती से power steering बोल दिया था उसके लिए sorry तो चलो फिर आगे में सब fitting करके जो भी खुला है बाकी मेरा console box हो गरे बैठा करके सब fitting करके फिर मैं आगे आपको दिखाता हूं जैसा के देख पार है गाड़ी मेरी पुरी final fit हो चुकी है जैसा के देख पार है console box जितना भी जो कुछ भी खोला था में सब fitting कर दिया हूं जैसा के देख पार है पूरी घाड़ी fit हो चुकी है अब मैं आपको बहार दिखा देता हूँ नायटोजन का प्रेशर जो मारा था वो होल्ड है या नहीं है और कॉल पैनल हो गए रहे सब फिटिंग कर दिया हूँ वह भी दिखा देता हूँ तो चलो फिर मैं बहार आपको दिखा देता हूँ जैसा कि आप देख पार है सब तो वेक्यूम में लगा गए फिर मैं आपको दिखाता हूँ तो फाइनली देख पार है जीरो-जीरो प्रेशर हो गया अब इसमें को मैं लगा लेता हूँ तो फाइनली अपना वेक्यूम कंप्लीट हो गया अब इसमें थोड़ा सा आईल मार देते हैं अब गैस चार्जिंग को ले लेता हूँ 400 ग्राम मारते हैं फिर अगे अंदर गारी चालू करके फिर मैं आपको आगे दिखाता हूँ जैसा के देख रहे हैं चलो मैं गारी के अंदर जाता हूँ फिर आगे आपको दिखाता हूँ तो हलो दूस्तो जैसा के देख पर है मैं गारी के अंदर आ चुका हूं फाइनेलीğan के इस सब प्रोपर फिटिंग करके तरफ़ाए चालू कर छुका हूं कि स्वाइब भी प्रोपर चल्डब Yayre stress चल्ड़ है मॉट बंटन भी प्रोपर सब चेंज़ ओर है जोड़ा और अधो का भी स्विश चल्ड़ा है प्रोपर ऑफ का भी प्रोपर चल्ड़ अैं आउट सईड़ यदर भी को तो मैं इसका हेंटर हाई कर रहा हूं कि है जैशा के देख पा रहे हाइब अधिक कर चुका हुँ और हीटिंग टंपरेचर देख लीजिए आप बाहर रहा क्या नहीं तो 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 रहे थरे वीडियो करता हूं और कितना तक जा रहा है तो यह गारी का जो वीडियो है न वहाएख बनाया हूं बलेनो 2016 का मोडल का और यह 17 मोडल का है यह 17 का है 2016 का मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ और मैं यह यह वीडियो के यह वीडियो के description में उसका link दे दूँगा चाहे तो आप उसको भी जा करके देख सकते हैं और क्या changes है cooling coil में या फिर क्या system में change आप द्याकर के देख सकते हैं यह 2017 का मोडल है तो heating temperature आप देख लीजिए जैसा के देख पार है 48 तक आ चुका है और सभी systems का proper चल्ड़ है मैं जिसको cooling पे ले लेता हूं कि यह आउट साइट का temperature भी 30 degree centigrade है और cooling coil का price भी मैंने आपको दिखाया जैसा के देख रहे है अठरे से रुपे का है नया और cooling coil जो देख रहे हैं लीक क्यों होता है जैसा के देख पा रहे है cooling coil यह cooling coil देख रहे है फोड़ी फोड़ी आ चुका है इसमें तो यह cooling coil क्यों हो जाता है अगर यह चीज़ आपको जानना है तो comment करके आप पूछ सकते हैं और आप मेरे वीडियो channel में अगर नए है तो please like comment subscribe करना ना बोले क्योंकि like comment subscribe करेंगे तभी मैं जा करके आगे next video जो बनाऊंगा खुशी खुशी से बनाऊंगा और अच्छी तरीके से explain करने की कोशिश करूँगा तो चलो फिर जब तक के लिए bye bye take care अल्ला हाफीज